अपने आसपास के लोगों में जो सबसे अच्छा गुण आपने देखा है, उन्हें उनके उस गुण से पहचाने, लोगों को सबसे बुरे गुण से पहचानने के बजाए, उनके सबसे अच्छे गुण से पहचानने से, आप उनके सर्वश्रेष्ट पहलूं को उजागर करे तब उनके बैतरीन पहलू पोशित होंगे और आपको मिलेंगे। आप जिस चीज पर ध्यान देंगे, वो स्वाभाविक रूप से बढ़ेगी कम से कम आपके लिए। आप जिस भी इंसान से मिलते हैं, उसमें कुछ अच्छाईयां और कुछ बुराईयां होती हैं। अगर आप बुराईयों पर ध्यान देंगे, तो आपका मन बुराईयों में फस जाएगा। किसी और के कुटिल्ता आपकी हो जाएगी। और इसलिए आपके चारों और से वही चीज ज़्यादा से ज़्यादा मिलने लगेगी। अगर आप अच्छाईयों पर ध्यान देंगे, भले ही कुछ लोगों में अच्छाईयां बेहत कम हो, पर अगर आप सबसे अच्छे पहलू पर ध्यान देंगे, तो वो बढ़ेगा, कम से कम आपके मन में, आपके अनुभव में वो बढ़ेगा, और उनके अंदर भी उस अच् तो आप अपने मार्क पर आगे नहीं बढ़ पाएंगे। अगर आप अच्छे पहलू पर ध्यान देंगे, जो उन लोगों में भी मौजूद हो सकता है, जो लागातार जहर उगलते हैं, एक बात तो ये है कि उन बातों को लेकर आपका मन कभी खराब नहीं होगा, दूसरी ब मिला हूँ, जिन्होंने अपने जीवन में भयानक काम किये हैं, पर उन में से कई लोगों ने योग के सरल अभ्यास अपना कर खुद को बदल लिया है, सबसे बड़ी बात ये है कि जब वो मेरे साथ थे, तब वो बिलकुल अध्भूत लोग थे, यही आप भी कर सकते हैं, जिन्होंने अपनी बुराईयों को अच्छाईयों में बदल दिया है, केवल इसलिए कि किसी ने उनकी अच्छाईयों पर ध्यान दिया था, तो कृपया, आप जिस किसी से भी मिले, जो कुछ भी आप उनमें सबसे अच्छा देखते हैं, आपको कोई कलपना करने की कर रखना और उन्हें बुरा स्वभाव अपनाने देना, जीवन के हर पल में इसका अभ्यास करने का अफसर आपके पास है, ये एक संभावना है, आई इसे एक सच्छाई बनाते हैं